हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका Apna Kitchen recipe में और मैं लेकर के आई हूँ आपके लिए आटे से झटपट बनने वाला नाश्ता जो कि बहुत ज़्यादा tasty है। ये टेस्ट में इतना ज़्यादा अच्छा है कि इसके सामने समोसे और कचौरी भी फेल हैं। अगर आपने इसको एक बार ट्राई किया ना तो आप सच में इसे बार बार ट्राई करेंगे। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं, जिसके लिए यहाँ पर ये हमने ले लिया है एक कटोरी आटा जो कि गेहूँ का आटा है, इसको हमने छान करके लिया है। अब इसमें हम ये डाल देते हैं डेढ़ चम्मच सूजी। सूजी से जो नाश्ता है बहुत ज़्यादा क्रिस्पी बनेगा और आप ना आटे की जो क्वांटिटी है वो अपने अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर लें। अब इसमें ये ऐड कर देते हैं हम एक छोटा चम्मच नमक और ये आ जाती है आधा चम्मच अजवाइन। ये हमने इसमें डालना है बारीक कट की हुई धनिया पत्ती, जिसको हम थोड़ी सी डालेंगे और थोड़ी सी हमने बाद के लिए बचा करके रख लेनी है। ये आ जाती हैं हरी मिर्चें, बारीक कट की हुई हरी मिर्चें आ गई हैं, इनको भी हमने थोड़ा सा ही डालना है और बाकी की हम बाद में इस्तेमाल करेंगे। इसके बाद हम इन सभी चीज़ों को बढ़िया से करके आटे में मिक्स कर लेते हैं और जैसे ही सभी चीज़ें आटे में मिक्स हो जाएंगी, अब हम इसमें ऐड करेंगे ये ऑयल। हमने यहाँ पर ये मस्टर्ड ऑयल लिया है, आप अपने अकॉर्डिंग कोई भी कुकिंग ऑयल इसमें यूज़ कर लें, जो कि हमने सिर्फ इसमें दो चम्मच के आसपास ही डालना है और इसको डाल करके अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और ये देखिए जब आटा जो है ना कुछ इस तरह से होने लगे तो ये एकदम परफेक्ट है। इसके बाद हम इसमें ना थोड़ा थोड़ा करके पानी डालेंगे और पानी को हमने एक साथ नहीं डालना हमने, क्योंकि इसका जो डो बनाना है वो ना थोड़ा एकदम परफेक्ट बनाना है, ना तो बहुत ज़्यादा पतला और ना ही बहुत ज़्यादा टाइट। तो इसलिए पानी को थोड़ा थोड़ा करके ही डालें और इसको अच्छे से मिक्स कर लें। ये देखिए इस तरह से हम इसको मलते जाएंगे और हमने इसको इस तरह से गूंदना है जैसे कि हम रोटी बनाने के लिए आटा गूंदते ना, सेम उसी प्रोसेस के साथ जो हमने इसका डो बना लेना है। इसका जो डो है हमने बहुत ही स्मूथ सा और अच्छा सा बनाना है, ना कि बहुत ज़्यादा पतला और ना ही बहुत ज़्यादा टाइट। अब आप यहाँ पर देख सकते हैं जो डो है ना वो तीन से चार मिनट में ही अच्छे से बन करके तैयार हो जाता है। और एक बार मैं आपको दिखा देती हूँ कि जो हमने डो है वो किस तरह का रखना है। ये देखिए इसको हमने ना तो बहुत ज़्यादा टाइट रखा है और ना ही बहुत ज़्यादा पतला। तो अभी हम इसको साइड में रखेंगे दस मिनट के लिए रेस्ट पर और हम बाकी की तैयारी कर लेते हैं इधर, जिसके लिए यहाँ पर ये हमने बॉल ले लेना है और ये हमने ले लिए हैं उबले हुए आलू, जो कि तीन मीडियम साइज के आलू हैं। इनको अब हम मैशर की हेल्प से अच्छे से मैश कर लेंगे। हमने इनको बहुत बारीक करके मैश करना है, लेकिन आप चाहें तो कद्दूकस में भी ना अच्छे से कस लें, उसमें जो आलू है ना वो काफ़ी अच्छे से बारीक हो जाएंगे। और ये देखें जो आलू थे ना वो कितने अच्छे से मैश हो गए हैं। अब इसमें हम कुछ मसाले ऐड करेंगे, जिसमें सबसे पहले आ जाती है लाल मिर्च पाउडर जो कि एक छोटा चम्मच है, और ये आ जाता है एक छोटा चम्मच जीरा का पाउडर। ये हमने इसमें डाला है एक चम्मच सादा नमक। इसके बाद हम इसमें डाल देते हैं ये एक चम्मच चाट मसाला। अब इन सभी चीज़ों को डालने के बाद हम इसमें ऐड कर देते हैं ये थोड़ी सी बारीक कट की हुई हरी मिर्च और ये बारीक कट किया हुआ धनिया पत्ती।
अब इनको डाल करके हमने बढ़िया से करके आलू में मिक्स कर लेना है और जिससे जो हमारी ये चटपटी सी स्टफिंग बन करके तैयार हो जाएगी वो भी कुछ ही मिनटों में। तो चलिए यहाँ देखिए स्टफिंग तैयार है और इधर ये हमने ले लिया है डो जो कि हमने 10 मिनट के लिए रेस्ट पर रख दिया था। तो आप देखिए जो डो है ना वो कितना ज़्यादा सॉफ्ट और स्मूथ हो गया है 10 मिनट रेस्ट पर रखने के बाद। अब हम इसको दो पार्ट्स में डिवाइड करके ना इसकी लोइयाँ बना लेंगे, जैसे कि हम रोटी के लिए बनाते हैं सेम उसी तरह से हमने इसकी दो लोइयाँ बना लेनी है बड़े बड़े से साइज़ की। और इनसे ना हमारा बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और healthy nashta बन करके तैयार होगा, क्योंकि हमने इसमें मैदा का बिल्कुल भी इस्तेमाल नहीं किया है। तो चलिए इस तरह से लोइयाँ बनाने के बाद यहाँ ये हमने ले लिया है ड्राई आटा, इसको हमने सरफेस पर डस्ट कर लिया है। इसके ऊपर रख करके हमने लोए को इस तरह से अच्छे से बेल लेना है, जैसे कि हम रोटियाँ बेलते हैं। और हमने ना इसको बहुत ज़्यादा मोटा नहीं रखना है, बेलते टाइम हम इसको पतला कर लेंगे। आप इसको किसी भी शेप में बेल सकते हैं। तो हमने इसको थोड़ा सा चौकोर शेप में इस तरह से लंबाई में करके बेला है, आप चाहें तो गोल भी बेल सकते हैं। और ये देखें कितना ज़्यादा पतला है ये। इस तरह से बेलने के बाद अब हम इसके ऊपर लगा लेते हैं ये टोमेटो केचप। टोमेटो केचप यहाँ पर हमने दो चम्मच के आसपास लगाई है। आप चाहें तो इस पर ग्रीन चटनी भी लगा सकते हैं, उससे भी जो आपका नाश्ता वो बहुत ही बढ़िया बन करके तैयार होगा। अब इसके बाद ना ये हमारी स्टफिंग आ जाती है जिसको हम रोटी के बीच में रखेंगे। हमने इसमें सिर्फ आधी ही स्टफिंग को अच्छे से फैलाना है, क्योंकि हमने आधी दूसरी वाली रोटी के लिए बचा करके रख दी है। और ये हमारा इतना ज़्यादा टेस्टी और healthy nashta तैयार होने वाला है कुछ ही मिनटों में, जिसे बनाने में ना तो हमें टाइम लगेगा और ना ही ज़्यादा चीज़ें। तो ये देखिए अब हम इसको फोल्ड करने वाले हैं, जिसके लिए ये हमने साइड से उठा के रख लिया है। और इसके ऊपर अब हम ये लगा देते हैं आटे से बना हुआ पतला सा घोल। तो यहाँ पर हमने आधा चम्मच के आसपास इसके ऊपर ये आटे से बना पतला सा घोल लगा लिया है। अब हम इसकी जो सामने वाली साइड है ना, इसको भी इसी के ऊपर अच्छे से रख देंगे और बढ़िया से सेट कर देंगे। इसे सेट करने के बाद जो इसकी ये वाली साइड है, इस पर भी हमने ये आटे वाला घोल ही लगा लेना है और इसको भी हमने यहाँ से सेट कर लेना है। अब इसकी दूसरी वाली साइड पे भी हम आटे का घोल लगाएंगे और इसको भी सेट कर देंगे। इससे क्या होगा, जो हमने इसमें स्टफिंग भरी है ना वो बाहर नहीं आएगी फ्राई करते टाइम। अगर हमने इसको अच्छे से फोल्ड नहीं किया तो इससे जो स्टफिंग है वो बाहर आ जाएगी। और ये देखिए अब हम चाकू की हेल्प से इन्हें इस वाले शेप में अच्छे से कट कर लेंगे। हमने इनको थोड़ा सा पतला पतला करके ही कट किया है, आप चाहें तो कोई भी शेप दे सकते हैं। और ये देखिए कितना बढ़िया से जो नाश्ता है वो रेडी है। और ये देखिए अब हम इनको रख लेते हैं प्लेट में। अब ये देखिए जो हमने स्टफिंग इसमें फील करी थी वो भी साइड से दिखने लगी है कट होने के बाद। तो चलिए अभी हमने कुछ तैयारी और करनी है, इसके लिए ये ले लिया हमने थोड़ा सा, जो कि आधा कटोरी के आसपास आटा है और उससे भी कम। इसमें ये हमने डाली है आधा चम्मच चिली फ्लेक्स और ये आधा चम्मच नमक। अब ये डाला हमने इसमें बारीक कट की हुई धनिया पत्ती।
और ये आ जाते हैं हमारे आधा चम्मच के आसपास कलौंजी और तिल। इन्हें डालने से बहुत ही ज़बरदस्त टेस्ट आने वाला है नाश्ते में। और इसको अब हम थोड़ा थोड़ा पानी करके अच्छे से मिलाएँगे जिससे कि इसमें कोई लम्स या गुठली ना रहे। तो इसके बाद हम ना इसका ना पतला सा करके घोल बना लेंगे अच्छे से पानी डाल के। हमने ये घोल सिर्फ आटे से ही बना करके तैयार करना है, इसमें हमने कोई मैदा वगैरह का यूज़ नहीं करना क्योंकि हम बहुत ही हेल्दी और बढ़िया से नाश्ता बनाने वाले हैं, तो इसलिए आटे का ही घोल यूज़ करें। तो चलिए घोल बन करके तैयार है। और इधर ये हमने ले लिया है ऑयल, जो कि मस्टर्ड ऑयल है। आप चाहें तो कोई भी कुकिंग ऑयल ले लें जो कि आप यूज़ करते हैं। ऑयल को हमने पहले ही हाई फ्लेम पर अच्छे से गर्म कर लिया था, इसके बाद हमने इसको लो फ्लेम पर कर लिया है। अब ये हम आटे वाले नाश्ते को घोल में डिप करेंगे बढ़िया से और इसको इस तरह से ऑयल में डाल देंगे। हमने बहुत ही केयरफुली के साथ डालना है जिससे कि हाथ पे छींटे ना आए। और इनको हम सिर्फ पाँच से छः ही डालेंगे, ज़्यादा नहीं डालेंगे, नहीं तो ये अच्छे से कुक नहीं हो पाएँगे। अब जैसे ही ये एक साइड से अच्छे से फ्राई हो जाते हैं तो हमने चिमटे की हेल्प से इन्हें दूसरी साइड से पलट लेना है जिससे कि ये सभी साइड से अच्छे से फ्राई हो जाए। लेकिन ये चीज़ हमने ध्यान में रखनी है, जब तक कि ये एक साइड से अच्छे से फ्राई नहीं हो जाते तब तक हम इनको हाथ नहीं लगाएँगे। और गैस की फ्लेम को हमने मीडियम टू लो ही रखना है। ये मीडियम टू लो फ्लेम पर ही अच्छे से कुक होंगे, क्योंकि अगर हमने गैस की फ्लेम को हाई कर दिया तो ये अंदर से कच्चे रह सकते हैं, तो इसलिए गैस की फ्लेम को मीडियम टू लो ही रखें। अब हम इसको बढ़िया सा कलर आने तक इसी तरह से कुक करेंगे। लेकिन अगर आप चाहें तो नाश्ता है इसको एक पैन में भी फ्राई कर सकते हैं, उसमें सिर्फ थोड़ा सा ही ऑयल डालना है और इनको अच्छे से फ्राई कर लें। उसमें भी जो नाश्ता है ना बहुत ज़्यादा क्रिस्पी और बढ़िया से बन करके तैयार होगा। लेकिन इस तरह का नाश्ता बनाने में हमने ना तो ज़्यादा मेहनत करनी पड़ती है और कम मेहनत में ही हमें बहुत ज़्यादा टेस्टी और healthy nashta भी मिल जाता है। और अब आप देख सकते हैं इनका जो कलर है ना वो कितना ज़्यादा बढ़िया लग रहा है, गोल्डन ब्राउन। और ये जितने ज़्यादा देखने में बढ़िया लग रहे हैं ना, ये अंदर तक काफ़ी अच्छे से कुक है और काफ़ी ज़्यादा क्रिस्पी भी। और अब बाकी के जो बचे हुए हैं ना इनको भी हमने सेम प्रोसेस के साथ फ्राई कर लेना है। लेकिन सबसे ज़्यादा ध्यान में हमने ये रखना है कि हम गैस की फ्लेम को एकदम लो ही रखेंगे और इन्हें अंदर तक कुक होने में सिर्फ तीन से चार ही मिनट लगते हैं और ये तीन से चार मिनट में ही काफ़ी अच्छे से क्रिस्पी हो जाते हैं अंदर तक। और जैसे ही इनका जो कलर है ना वो लाइट ब्राउन हो जाता है तो हम इनको निकाल देते हैं प्लेट में। अब ये देखें, आप चाहें तो इन्हें लाइट ब्राउन इस तरह का भी कर सकते हैं और चाहें तो डार्क ब्राउन भी कर सकते हैं, लेकिन दोनों बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी और बढ़िया बने हैं। अब ये नाश्ता देखने में जितना ज़्यादा बढ़िया लग रहा है ना उससे कहीं ज़्यादा ये खाने में टेस्टी है। और मैं आपको बता देती हूँ इनका टेस्ट ना बाहर की अनहेल्दी चीज़ों से कई गुना ज़्यादा बेहतर है। अब हम इनको सर्व करते हैं टोमेटो केचप के साथ। आप चाहें तो किसी भी चटनी या सॉस के साथ सर्व कर सकते हैं जो कि आपको पसंद हो। और अगर हाँ आप चाय के साथ भी सर्व करना चाहते हैं तो चाय के साथ भी ये बहुत ही मज़ेदार लगते हैं। तो इसलिए ये आटे से बनने वाला healthy nashta एक बार आप भी घर पर ज़रूर ट्राई करें, क्योंकि ये आपकी फैमिली में बच्चे हों बड़े हों सभी को बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। अगर वीडियो पसंद आया है तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।